नाम क्या है डिवाइस का? Meter Bridge. तो ये जो meter Bridge नाम का डिवाइस है ये दिखने में कैसा होगा, तो इसको मैं पहले ड्रॉ कर लेता हूँ, ठीक है। ये जो डिवाइस है इसके अंदर कॉपर की बनी हुई थिक स्ट्रिप्स लगी होती है, ये मोटे मोटे स्ट्रिप्स लगी रहेंगी और इनके बीच में कनेक्शंस किए जाते हैं हमेशा। ये जो थिक कॉपर स्ट्रिप्स है इनके बीच में कनेक्शंस किए जाएंगे। इसमें एक वन मीटर लेंथ का वायर होता है ए बी, ये एक वायर है जो कि वन मीटर लेंथ का है और इसके नीचे एक स्केल लगा होता है रीडिंग वगैरह लेने के लिए। तो ये हो गया अपना स्केल, ठीक है। इस टाइप का सा सर्किट हो गई। यहाँ पे ये जो पहला गैप आपको दिखाई दे रहा है इसमें एक रेजिस्टेंस बॉक्स कनेक्ट होता है। क्या कनेक्ट होगा? एक रेजिस्टेंस बॉक्स, जिससे हम किसी भी नॉन वैल्यू के रेजिस्टेंस को लगा सकते हैं। ये रेजिस्टेंस are हमको पता होगा और इस डिवाइस का नाम होता है रेजिस्टेंस बॉक्स। ये एक छोटा सा एक बॉक्स होता है जिसमें अलग अलग वैल्यू के रेजिस्टेंस लगे होते हैं। जिस रेजिस्टेंस को सर्किट में लगाना चाहो लगा सकते हो, ठीक है। तो रेजिस्टेंस बॉक्स का काम क्या होता है, एक नॉन वैल्यू का रेजिस्टेंस सर्किट में लगाने के लिए इसको यूज़ करेंगे। यहाँ पे एक अननोन रेजिस्टेंस कनेक्ट होता है जिसको हम एस बोल रहे हैं। इसकी वैल्यू हमको फाइंड करनी है। ये जो meter Bridge है इसका मेन काम क्या होता है, किसी अननोन वैल्यू के रेजिस्टेंस की वैल्यू फाइंड करना। कोई रेजिस्टेंस होगा जिसकी वैल्यू पता ही नहीं है कितने ओम का है, तो उसको फाइंड करने के लिए हम इस डिवाइस को यूज़ करते हैं। ये जो बीच वाला पॉइंट है यहाँ पे एक गैल्वेनोमीटर कनेक्टेड होता है और गैल्वेनोमीटर का जो दूसरा सिरा है वो एक मेटल के शार्प पीस से कनेक्टेड होता है जिसको हम जॉकी बोलते हैं। जो कि मेटल का एक छोटा सा पीस होता है जो कि रीडिंग लेने के लिए यूज़ किया जाता है। इसको वायर पे अलग अलग पॉइंट पर ऐसे टच करते हो तो गैल्वेनोमीटर में डिफ्लेक्शन आता है जिसको देख के हम कुछ रीडिंग लेंगे। फिर ये जो बाकी का सर्किट है इसमें एक बैटरी कनेक्टेड है, एक की कनेक्टेड होती है स्विच ऑन ऑफ करने के लिए, ये ऑन ही रहेगी वैसे तो। ये एक बैटरी है और इससे करंट फ्लो होगा सर्किट के अंदर, ये पूरा। तो ये अपना डिवाइस है। इस पर एक क्वेश्चन तो ये बनता है कि ये जो कॉपर स्ट्रिप्स अपन यूज़ कर रहे हैं, थिक कॉपर स्ट्रिप्स, मोटी मोटी कॉपर की स्ट्रिप्स यूज़ कर रहे हैं, उनका यूज़ क्या है। तो जहाँ पे भी आप देख रहे हो सर्किट में, जहाँ पे भी हमने इलेक्ट्रिकल कनेक्शंस किए हैं वहाँ पे कॉपर स्ट्रिप्स लगी हुई है। जैसे मैंने इस रजिस्टर, ये जो रेजिस्टेंस बॉक्स है इसका एक सिरा यहाँ पे कनेक्ट किया तो बीच में क्या आ गया, कॉपर स्ट्रिप। दूसरा सिरा इससे कनेक्ट किया तो बीच में क्या आ गई, कॉपर स्ट्रिप। तो जहाँ पे भी कनेक्शंस किए जा रहे हैं वहाँ पे कॉपर स्ट्रिप यूज़ कर रहे हैं ताकि अननेसेसरी वोल्टेज ड्रॉप नहीं हो, क्योंकि ये जो कॉपर स्ट्रिप्स होते हैं इनका रेजिस्टेंस काफ़ी कम होता है, क्योंकि एक तो ये कॉपर की बनी है, दूसरा इनकी मोटाई ज़्यादा है और मोटाई ज़्यादा होने से रेजिस्टेंस कम होता है। तो अननेसेसरी वोल्टेज ड्रॉप को रोकने के लिए कि बैटरी फालतू में खर्च नहीं हो, बैटरी का वोल्टेज फालतू में कहीं ड्रॉप नहीं हो रहा हो रेजिस्टेंस की वजह से, इसके लिए हम ये थिक कॉपर स्ट्रिप्स यूज़ करते हैं। दूसरा क्वेश्चन आता है इस वायर के ऊपर। ये जो आप वायर यूज़ कर रहे हो, ये वाला जो वायर हम यूज़ करते हैं, ये बना होता है एक एलॉय का जिसका नाम होता है या तो कॉन्स्टेंटन होगा या फिर मैंगनीन होगा। ये दो एलॉय होते हैं, इनमें से कोई एक यूज़ करते हैं। तो ये जो वायर है, वायर किस मटेरियल का बना है? वायर बना होता है, देखो कॉन्स कॉन्स्टेंटन, ठीक है, या फिर मैंगनीन। अब देखो जो भी एलॉय होते हैं ना, उनकी खास बात क्या होती है, उनका रेजिस्टेंस काफ़ी ज़्यादा होता है। तो इनका रेजिस्टेंस क्या होगा, काफ़ी ज़्यादा होगा। या तो कॉन्स्टेंटन का बना होगा ये वायर या मैंगनीन का बना होगा। और एक यूनिफॉर्म थिकनेस का वायर होता है, पूरा का पूरा वायर एक ही थिकनेस का होगा। रेजिस्टेंस क्या होता है इसका, बहुत ज़्यादा होता है। और इसका temperature coefficient of resistance alpha काफ़ी कम होता है। अल्फा याद है ना, temperature coefficient of resistance alpha, ये क्या चीज़ होती है? तो जिस मटेरियल के लिए अल्फा कम होता है उस मटेरियल का रेजिस्टेंस टेम्परेचर के चेंज होने के साथ में कम चेंज होता है। और जिस मटेरियल के लिए अल्फा ज़्यादा होगा, टेम्परेचर कोफिशिएंट ऑफ रेजिस्टेंस ज़्यादा होगा, उसका टेम्परेचर चेंज करने से रेजिस्टेंस ज़्यादा चेंज होगा। तो ये अल्फा वो चीज़ है जो आपको ये बताता है कि किसी भी मटेरियल का जिसको आप यूज़ कर रहे हो उसका रेजिस्टेंस कितना चेंज होने वाला है टेम्परेचर के साथ में, ठीक है। ये लो, तो ये चीज़ हमको याद रखनी है। दूसरा क्वेश्चन इसके ऊपर पूछा जाएगा आपको। पहला क्वेश्चन किस पे है, इंस्ट्रूमेंट के ऊपर अगर पूछा जाए तो कॉपर स्ट्रिप क्यों यूज करी। दूसरा क्वेश्चन क्या होगा, वायर किस मटेरियल का बना है और वो मटेरियल ही हम क्यों यूज कर रहे हैं। तो ये बना होता है कॉन्स्टेंटन या मैंगनीन का, जिसको हम इसलिए यूज करते हैं क्योंकि इसका रेजिस्टेंस ज़्यादा होता है और अल्फा यानी टेम्परेचर कोफिशिएंट ऑफ रेजिस्टेंस कम होता है। हमको एक रेजिस्टेंस वायर चाहिए होता है तो रेजिस्टेंस ज़्यादा इसलिए रखा गया है और अल्फा कम इसलिए रखा गया है ताकि अगर इंस्ट्रूमेंट को जब आप यूज़ कर रहे हो, अगर एटमॉस्फेयर का टेम्परेचर चेंज भी हो रहा है, मान लो एक रीडिंग आप सर्दियों में लेते हो एक गर्मियों में लेते हो, तो टेम्परेचर चेंज होने की वजह से रीडिंग्स में कोई गड़बड़ नहीं हो, वो सही रीडिंग्स अपने पास आए, इसलिए अल्फा कम रखा गया है या अल्फा कम वाला मटेरियल ही यूज़ किया गया है ताकि टेम्परेचर के साथ में रेजिस्टेंस में मिनिमम चेंज आ रहा हो। ये इसकी खास बात है। अब हम इसकी वर्किंग देखते हैं कि ये काम कैसे करेगा। तो सबसे पहले तो ये देखो कि इसमें आपको कहीं भी wheatstone Bridge दिख रहा है क्या, पहले तो ये बताओ। wheatstone Bridge कुछ इस टाइप का होता है। इस सर्किट में आपको wheatstone Bridge दिखाई दे रहा है कि नहीं दे रहा है? ये जैसे P और Q, ये R और S मान लो, ये गैल्वेनोमीटर, ये वाला सर्किट दिख रहा है क्या सबको? ये देखो, ये R रहा, ये S, तो R और S ऊपर वाले, बीच में गैल्वेनोमीटर, और जो कि जहां पे भी वायर को टच कर रही है उसके इधर वाले पार्ट का रेजिस्टेंस P मान लो, इधर वाले पार्ट का रेजिस्टेंस Q मान लो, क्योंकि ये तो रेजिस्टेंस वायर है, इसका रेजिस्टेंस होगा कुछ ना कुछ, तो इधर वाले पार्ट का रेजिस्टेंस P है, इधर वाले पार्ट का रेजिस्टेंस Q है, ठीक है। अच्छा, ये जो वायर आप यूज कर रहे हो इसके लिए भी हम एक चीज लिख देते हैं। मान लो कि वायर की वन सेंटीमीटर लेंथ का रेजिस्टेंस है आर, स्मॉल आर है ना, Resistance of 1 centimetre of the wire, 1 centimetre length of the wire, ये मैंने एज्यूम कर लिया। ये स्मॉल आर कुछ भी हो सकता है, जैसे वायर की 1 सेंटीमीटर लेंथ का रेजिस्टेंस 1 ओम है तो आर की वैल्यू 1 ओम होगी, अगर ये 5 ओम है तो 5 होगी, जो भी है आर मान लिया उसको, ठीक है, कुछ तो होगा तो वो आर है। अब इसकी वर्किंग देखते हैं, काम कैसे करेगा। तो बिल्कुल आसान तरीका है इसको यूज़ करने का। सबसे पहले तो अननोन रेजिस्टेंस को यहाँ पे कनेक्ट कर दो, एक नॉन वैल्यू का रेजिस्टेंस रेजिस्टेंस बॉक्स से यहाँ पे कनेक्ट कर लो, और उसके बाद में जॉकी को ए पॉइंट से आगे अलग अलग पॉइंट पे उठा उठा के इस तरीके से टच करो। जैसे जैसे आप इस जॉकी को आगे ऐसे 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 टच करोगे तो आप देखोगे कि जो गैल्वेनोमीटर है उसमें डिफ्लेक्शन आ रहा होगा। पहले इसमें डिफ्लेक्शन आ रहा होगा जैसे लेफ्ट साइड में, फिर आप आगे बढ़ते जाओगे तो डिफ्लेक्शन कम होता जाएगा, मतलब जो पॉइंटर है वो जीरो की तरफ आता जाएगा। और एक पॉइंट पे जाके, जैसे ये जे पॉइंट है, यहाँ पे जाके आप क्या देखोगे कि जो गैल्वेनोमीटर है वो जीरो करंट शो कर रहा है। अगर आप इस पॉइंट से आगे निकल गए तो आप क्या देखते हो कि जो डिफ्लेक्शन है वो अपोजिट डायरेक्शन में आने लग गया। अब पहले इधर आ रहा था लेफ्ट में, अब राइट में आने लग गया। तो उससे हमको पता चल जाता है कि जो नल डिफ्लेक्शन पॉइंट है, नल डिफ्लेक्शन मतलब जीरो डिफ्लेक्शन वाला पॉइंट है, वो पीछे छूट गया, तो वापस आ जाएंगे। तो मतलब वो पॉइंट अपन को फाइंड करना होता है जहां पे गैल्वेनोमीटर क्या शो करे, जीरो करंट शो करे। मान लो कि ये एल लेंथ के ऊपर जाके ऐसा होता है, ए पॉइंट से एल डिस्टेंस पे आप जाओगे तो आप क्या देखोगे कि जो गैल्वेनोमीटर है उसमें जीरो करंट शो कर रहा है गैल्वेनोमीटर। तो ये वाली जो सिचुएशन है इसको आप याद करो, ये कौन सी सिचुएशन होती है, गैल्वेनोमीटर में जीरो करंट कब होता है, जब ये बैलेंस कंडीशन में होता है। अगर ये wheatstone Bridge बैलेंस्ड होगा तो उस कंडीशन में मिडिल ब्रांच में करंट जीरो होगा। इसका मतलब ये वाला जो सर्किट है ये बैलेंस हो गया, मतलब wheatstone Bridge बैलेंस हो गया। और बैलेंस हो गया तो आमने सामने वाले रेजिस्टेंसेस का रेशियो क्या होना चाहिए, बराबर। तो P और ये R और S का रेशियो, R और S का रेशियो किसके बराबर हो जाना चाहिए, P और Q के रेशियो के। तो P और Q का जो रेशियो है वो R और S के रेशियो के बराबर है, है ना। मिडिल ब्रांच में करंट ये जीरो होना ये शो करता है कि P और Q का रेशियो और R और S का रेशियो बराबर है। अब R और S की वैल्यू तो हम जैसे यहाँ से पुट कर देंगे जो भी होगी। हम ये वाली वैल्यूज कैसे फाइंड करेंगे, अगर ये L है तो ये वाली डिस्टेंस कितनी होगी इसमें, ये होगी 100 माइनस एल। भाई ये टोटल डिस्टेंस अगर L है तो हम पूरी की पूरी डिस्टेंस को देखें तो ये तो 100 सेंटीमीटर होती है, क्योंकि हम 1 मीटर लेंथ का वायर यूज़ कर रहे हैं 100 सेंटीमीटर का, तो ये L centimetre है तो ये कितना होगा, 100 माइनस एल होगा। तो अब ये जो P है इसको कैसे कैलकुलेट करना है, तो P को बिल्कुल आसानी से आप कैलकुलेट कर सकते हो। देखो हमने बोल रखा है कि 1 सेंटीमीटर लेंथ का रेजिस्टेंस कितना है, स्मॉल आर, तो बताओ L लेंथ का रेजिस्टेंस कितना होगा, L into small are. भाई 1 सेंटीमीटर का आर तो L length का कितना, L into small are.
जिसको हम पी बोल रहे हैं, और ये वाला जो पार्ट है इसका रेजिस्टेंस क्यू है, और ये कितनी लेंथ है, हंड्रेड माइनस एल, इसका रेजिस्टेंस कितना होगा, hundred minus L into small R. आया समझ में? अब पी और क्यू की वैल्यू हमारे पास आ गई, इसमें अपन इक्वेशन में वैल्यू पुट करेंगे तो आर अपॉन एस बराबर आएगा, पी की वैल्यू है L into small R, Q की वैल्यू है hundred minus L into small R. देखो स्मॉल आर से स्मॉल आर कैंसिल, बाकी जो बचा है उसको सॉल्व कर लो। आपको अननोन रेजिस्टेंस एस की वैल्यू फाइंड करनी है तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं इससे एस इक्वल्स टू क्या आएगा, एस को उधर ले जाओ, इसको उधर ले आओ, तो hundred minus L into R upon L. तो ये अपने पास क्या आ गया, ये आ गया अननोन रेजिस्टेंस एस। मतलब जो आपने अननोन रेजिस्टेंस इस गैप के अंदर कनेक्ट किया था उसकी वैल्यू कितनी होगी, तो hundred minus L into R upon L. L क्या है, बैलेंस लेंथ, मतलब जहां पे जाके wheatstone Bridge के अंदर, ये जो meter Bridge है इसके अंदर जो गैल्वेनोमीटर है उसने जीरो करंट शो किया था, वो लेंथ आपको मेजर करके जितनी भी आएगी स्केल पे देख लेंगे। जैसे मान लो ट्वेंटी सेंटीमीटर पे बैलेंस हुआ तो एल की वैल्यू ट्वेंटी सेंटीमीटर है यहाँ पे, तो hundred minus twenty into R, R आपको पहले से पता ही है, एल आपको पता ही है, वैल्यूज पुट कर दो, सॉल्व कर लो, कर सकते हो क्या ऐसा, है ना। तो इस तरीके से इसको यूज़ करते हैं। तो इसका एक ही काम होता है, meter Bridge का सिर्फ एक ही काम है। क्या काम है इसका, किसी भी अननोन रेजिस्टेंस की वैल्यू फाइंड करने के लिए हम इसको यूज़ करेंगे। wheatstone Bridge का जो प्रिंसिपल है वो उसमें यूज़ किया गया है। meter Bridge एक ही काम आता है डिवाइस किसी अननोन रेजिस्टेंस की वैल्यू फाइंड करने के लिए। आपको मैं इस पर एक दो क्वेश्चंस करवा देता हूँ ताकि और अच्छे से क्लियर हो जाए। पेज नंबर फोर्टी फोर पे आपको एक क्वेश्चन दिया हुआ है, calculate the current drawn from the battery in the given network. आपको इस सर्किट में बैटरी से कितना करंट लिया जा रहा है वो कैलकुलेट करके बताना है। अब ये जो सर्किट है अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये क्या है, wheatstone Bridge है। कैसे ये wheatstone Bridge, तो मैं इसको वापस से ड्रॉ करके बता रहा हूँ आपको। ए बी सी और डी, ये मैं कुछ पॉइंट्स के नाम दे रहा हूँ। जिन पॉइंट्स के बीच में सर्किट है उनको मैं अलग से लिख लेता हूँ। ए और डी के बीच में पूरा सर्किट है, बाकी पॉइंट्स को मैं बी और सी को इधर लिख देता हूँ। ठीक है, थोड़ा समझाने के लिए मैं वापस से ड्रॉ कर रहा हूँ। तो ए और बी के बीच में देखो वन ओम रेजिस्टेंस कनेक्टेड है, तो ये लगा दिया यहाँ पे आर वन वन ओम। ठीक है, फिर ए और सी के बीच में देखो, ए और सी के बीच में कितना है, टू ओम रेजिस्टेंस कनेक्टेड है, ये इसका नाम है आर फोर टू ओम। बी और सी के बीच में देखो तो बी और सी के बीच में फाइव ओम रेजिस्टेंस कनेक्टेड है, जिसको हमने क्या नाम दे रखा है, आर टू फाइव ओम। फिर सी और डी के बीच में देखो आर थ्री फोर ओम, सी और डी ये है, कितना है ये, ये है फोर ओम, आर थ्री इसका नाम है। और बी और डी के बीच में देखो ये वाला रेजिस्टेंस है टू ओम, क्या नाम है इसका, आर फाइव, ये है टू ओम। फिर ये हो गया इस तरीके से बैटरी से कनेक्ट, फोर वोल्ट बैटरी। क्या ये wheatstone Bridge है? ध्यान से देखो, है ना, ये wheatstone Bridge ही था। आप इस टाइप के चार पांच क्वेश्चन कर लोगे तो आपको एक दिव्य दृष्टि मिलेगी और उससे आप क्या करोगे, आप इजीली ये देख पाओगे कि जो सर्किट आपको दिया हुआ है वो wheatstone Bridge है या नहीं है। ये चार पांच क्वेश्चन ऐसा करोगे ना तब जाके समझ में आता है कि अच्छा ये तो wheatstone Bridge है, यहाँ पे उटपटांग से सर्किट ऐसे दिया हुआ रहेगा। ठीक है, चलो तो अब ये बताओ कि ये सबसे पहला काम क्या करोगे, wheatstone Bridge मिलते ही सबसे पहला काम, काम क्या करना है, बैलेंस कंडीशन चेक करो, बैलेंस है या नहीं है तो चेक कर लो। वन और टू का ratio one by two, two और फोर का रेशियो भी वन बाई टू, मतलब जो wheatstone Bridge है वो बैलेंस कंडीशन है, बैलेंस कंडीशन में। तो here Wheatstone Bridge is in balanced condition. ठीक है, अगर ये बैलेंस कंडीशन में होगा तो क्या होगा, तो आमने सामने वाले रेजिस्टेंस का रेशियो बराबर होने पे बैलेंस कंडीशन होती है और मिडिल ब्रांच में करंट जीरो होता है, मतलब आई टू क्या हो जाएगा, जीरो। आई टू मतलब ये जो are to resistance है उसमें फ्लो होने वाला करंट क्या हो जाएगा, जीरो। और अगर ये जीरो होगा तो आप सर्किट से इसको हटा सकते हो, मतलब आप सीधा ही लिख दो कि अगर ये बैलेंस कंडीशन में है तो इसको हम हटा देंगे। अब जो सर्किट बचा है उसको सॉल्व कर लो। ये वन प्लस टू थ्री हो गया, टू प्लस फोर सिक्स हो गया, यानी कि ये आ गया टू नहीं थ्री और सिक्स पैरेलल में है, इसलिए वन अपॉन आर पी करके सॉल्व कर लेंगे। One by three plus one by six, six L C M आएगा, टू प्लस वन यानी क्या आएगा one by two. R P की वैल्यू कितनी आएगी, टू ओम आएगी। करंट पूछा है सर्किट में करंट कितना होगा, तो I equals to V upon R P. V है फोर, रेजिस्टेंस है टू, टू एम्पियर करंट सर्किट में फ्लो होगा। ये आपका आंसर है। ठीक है, आया कि नहीं आया? अरे कुछ तो बोलो। wheatstone Bridge अगर कहीं भी मिल जाए तो बैलेंस कंडीशन चेक करेंगे। इन केस बैलेंस कंडीशन में नहीं है wheatstone Bridge तो घबराने की ज़रूरत नहीं है, किरचॉफ्स लॉ यूज़ करेंगे, अलग अलग लूप के लिए हम इक्वेशंस बनाएंगे, उन इक्वेशंस को आपस में सॉल्व कर लेंगे, काम खत्म। तो आसानी से सॉल्व कर सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं। क्वेश्चन में आपको क्या बोला जा रहा है, पढ़ो एक बार क्वेश्चन। हाँ, ये बोल रहा है इन ए meter Bridge, है ना, in a meter bridge the null point is found at a distance of 40 centimetre from A. शुरुआत में हमने ये आर और एस रखा हुआ है, एस के पैरेलल में जो रेजिस्टेंस कनेक्टेड आपको दिखाया हुआ है क्वेश्चन में वो पहले कनेक्टेड नहीं है, पहले सिर्फ आर और एस कनेक्टेड है। तो आपको नल पॉइंट कहाँ पे मिलता है, 40 सेंटीमीटर डिस्टेंस पे। कहाँ पे मिलता है, 40 सेंटीमीटर डिस्टेंस पे, मतलब ये डिस्टेंस होती है 40 सेंटीमीटर, तो बाकी की डिस्टेंस कितनी होगी, 60 सेंटीमीटर होगी। तो अगर मैं इसके लिए इक्वेशन बनाऊं, सोचो अगर मैं इसके लिए इक्वेशन लिखूं तो क्या होगा, आर अपॉन एस बराबर आएगा, आर अपॉन एस बराबर आएगा इस वाली लेंथ के रेजिस्टेंस और इस वाली रेजिस्टेंस लेंथ के रेजिस्टेंस के रेशो के इक्वल। इस वाली लेंथ का रेजिस्टेंस होगा 40 इंटू आर, इसका होगा 60 इंटू आर, आर से आर कैंसिल, सीधा 40 अपॉन 60 लिख देते हैं, है ना। तो ये क्या आएगा, ये आएगा R upon S equals to two by three. पहली इक्वेशन आ गई अपने पास, ये समझ में आया क्या? सेकंड कंडीशन में इसने ये बोला कि if a resistance 12 ohm is connected parallel in parallel with S, ये जो एस रेजिस्टेंस है इसके पैरेलल में हमने एक 12 ओम रेजिस्टेंस कनेक्ट कर दिया, तो ये पूछ रहा आपको the null point occurs at 50 centimetre from A, determine the value of R and S. तो अब, अब आपको जो नल पॉइंट है वो 50 सेंटीमीटर डिस्टेंस पे मिलेगा, मतलब ये भी 50 होगा और इधर वाला भी 50 होगा। तो उस कंडीशन में इक्वेशन कैसे बनाएंगे, तो पहले तो ये फाइंड कर लो कि इसका इक्विवेलेंट कितना होगा। सबसे पहले क्या फाइंड करेंगे, सबसे पहले हम ये फाइंड करेंगे कि इन दोनों का इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस कितना होगा, कितना आएगा। तो one upon R P equals to one by twelve plus one by S. Solve करोगे ट्वेल्व इंटू एस, ये ऊपर आएगा twelve plus S. R P की वैल्यू क्या आ गई, twelve into S upon twelve plus S. चलो ठीक है, ये आ गया अपने पास। अब क्या करना है, इक्वेशन बनानी है। कैसे बनेगी इक्वेशन, आर और इस वाले रेजिस्टेंस का रेशो, आर और इस वाले रेजिस्टेंस का रेशो मतलब twelve into S upon twelve plus S, ये बराबर होना चाहिए फिफ्टी अपॉन फिफ्टी, क्योंकि ये वाली लेंथ फिफ्टी सेंटीमीटर है तो बाकी भी फिफ्टी सेंटीमीटर होगी। आया कि नहीं आया? अब क्या करना है, इसको इधर ले जाओ, तो आर इक्वल टू, ये तो वन हो गया ना, ये पूरा इधर चला जाएगा, twelve into S upon twelve plus S. ये दूसरी इक्वेशन अपने पास आ गई। अब देखो दो इक्वेशन है, एक तो ये रही, एक वो रही, दोनों को सॉल्व करना है। पहले यहाँ से बताओ, आर की जगह आप क्या लिख सकते हो, एस को इधर मल्टीप्लाई कर लो, आर की जगह क्या लिख सकते हो, टू एस बाई थ्री, है ना। तो इसको टू एस बाई थ्री लिख के twelve into S upon twelve plus S ऐसे करके सॉल्व कर लेंगे। एस से एस उड़ा दो, टू से ये कैंसिल होके सिक्स आ जाएगा, तो ये आएगा twelve plus S equal to eighteen, ये मल्टीप्लाई होगा ना सिक्स से, तो एस की वैल्यू क्या आ गई, सिक्स ओम आ गई। एस की वैल्यू अगर सिक्स ओम है तो आर कितना होगा, यहाँ से देख लो, आर की value two S by three के बराबर है, two by three into six ये आएगा फोर ओम के बराबर। बात समझ में आई क्या? तो ये दोनों आंसर अपने पास आ चुके हैं।